india और pakistan के बीच मुकाबला देखने के लिए हर कोई बहुत ही ज़्यादा बेसब्री से इंतजार करता है। जो cricket फैंस नहीं भी होते हैं वो भी india और pakistan का मुकाबला मिस नहीं करना चाहते हैं। अभी हमने देखा एशिया कप हुआ, फिर ओडीआई वर्ल्ड कप 2023 हुआ, वहां हमने देखा कि india और pakistan दोनों एक दूसरे से भिड़ती हुई नजर आई। और अब टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का भी आगाज होना है, 9 जून को india और pakistan का मुकाबला वहां भी खेला जाएगा। इसके लिए भी दर्शक जो हैं बहुत ही ज़्यादा बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं।
बिल्कुल श्वेता, india pakistan मुकाबले की बात करें तो जैसे आपने बोला एशिया कप में हुआ, ओडीआई वर्ल्ड कप में हुआ, तो जिस तरीके से कोई भी टूर्नामेंट होता है और इन दोनों देशों के जब मैच खेल खेलने होते हैं तो कहीं ना कहीं एक माहौल दो तीन महीने पहले से ही बनना शुरू हो जाता है। पहले से ही हम देखे, देखते हैं कि टिकट जो है आउट ऑफ स्टॉक हो जाती है, सारी टिकट बिक जाती है, तो कहीं ना कहीं पता चलता है कि ये जो मुकाबला cricket को जिंदा रखती है वो इन दोनों टीमों की Rivalry है, जिसके चलते मुझे लगता है cricket इतना फेमस हुआ है। बाकी बात करें टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप अब जो खेला जाएगा न्यूयॉर्क और अमेरिका में, तो उसका उस पर जो india pakistan का मुकाबला है, ricky ponting ने उस पर एक बड़ा बयान दिया है। क्या है वो बयान, चलिए उस पर नजर डालते हैं। मैंने मेलबर्न के मैदान पर पिछली बार देखा था कि भारत pakistan मैच के दौरान स्टेडियम के अंदर और बाहर कैसा माहौल रहता है। पिचानवे हज़ार लोग स्टेडियम के अंदर थे, तो वहीं करीब पचास हज़ार लोग स्टेडियम के बाहर मौजूद थे। आप सोचिए कि न्यूयॉर्क में जब दोनों टीमों के बीच इस बड़े इवेंट का अहम मुकाबला खेला जाएगा तो उस शहर में क्या माहौल रहने वाला है। वर्ल्ड गेम के लिए ये एक शानदार समय माना जा सकता है। मुझे लगता है कि अमेरिका में इस खेल को आगे बढ़ाने का ये एक शानदार मौका है। हमें पहले यूएस के लोगों को इस खेल की तरफ आकर्षित करने की ज़रूरत है। तो जिस तरीके से श्वेता ricky ponting ने बयान दिया है, उन्होंने मेलबर्न का जो मुकाबला खेला गया था टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का 2022 में india और pakistan के बीच, जहां पे हमने विराट कोहली की वो शानदार पारी खेली थी, कहीं ना कहीं जो विनिंग परसेंटेज था india का वो तीन या चार परसेंट था, लेकिन उस मुकाबले को भी जो एक मैं कहूँगा कि हारा हुआ मुकाबला जिस तरीके से विराट कोहली ने अपने दम पर जिताया था, तो वो दर्शाता है विराट कोहली किस तरीके के खिलाड़ी हैं। और इस मुकाबले में जो कोई कहा जाता है कि india pakistan के मुकाबले में अगर कोई खिलाड़ी चमक जाता है तो उसका करियर बन जाता है, उसको सालों साल लोग नहीं भूल भूल पाते, इतिहास में उसका नाम दर्ज हो जाता है। और ricky ponting ने जैसे बताया कि अमेरिका में जो है इस गेम की अब शुरुआत होने वाली है, तो कहीं ना कहीं यूएस में हमारे पास बहुत अच्छा मौका है cricket, क्योंकि यूएस में ज़्यादा नहीं देखा जाता है, नहीं खेला जाता है, तो वहाँ के लिए एक प्लेटफॉर्म cricket का सेट करने के लिए बहुत ही शानदार मौका हो सकता है ये।
बिल्कुल, वो सारी चीज़ें तो है। और सबसे बड़ी बात यह है कि जिस आपने विराट कोहली की पारी की बात की, जिस तरीके से उन्होंने पारी खेली थी, क्योंकि लेकिन अभी फिलहाल मुझे लगता है कि india इतना ज़्यादा डोमिनेट कर रही है pakistan को, क्योंकि अभी आप एशिया कप में भी देखो, आप ओडीआई वर्ल्ड कप में ओडीआई वर्ल्ड कप में भी देखो, उससे पहले भी आप उठाकर देख लो मैचेस, तो चाहे टी ट्वेंटी फॉर्मेट हो चाहे ओडीआई फॉर्मेट हो, हर जगह india ही डोमिनेट करती हुई नजर आती है pakistan को।
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल।
और अब तो pakistan की हालत बहुत ही ज़्यादा खराब है। अब टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में वो किस तरह से कम बैक करेंगे ये तो pakistan वाले ही जाने।
हम्म।
लेकिन फिलहाल मुझे लगता है कि अब थोड़ी सी आउटडेटेड हो चुकी है india vs pakistan की Rivalry, क्योंकि अभी india vs australia की Rivalry जहां से ricky ponting है, मुझे लगता है वो बहुत ही ज्यादा मायने रखता है, क्योंकि अभी जहां भी india को, क्योंकि india अभी बहुत अच्छी टीम है, टॉप की टीम है, लेकिन अगर कोई उस इस टीम को टक्कर दे सकता है, चाहे india के अंदर चाहे india के बाहर, तो मुझे लगता है वो एक ऑस्ट्रेलिया ही टीम है।
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल, लेकिन 2021 इक्कीस के हम वो वाला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप भी नहीं भूल सकते जब pakistan ने हमको हरा दिया था, दस विकेट, दस, दस विकेट से हमें हराया था।
हाँ, विराट कोहली की कप्तानी में।
और ये बात भी हमें बिल्कुल, और ये बात भी हमें नहीं भूलनी चाहिए कि अब जो है pakistan की टीम है वो टी ट्वेंटी उसमें काफ़ी स्ट्रॉन्ग नज़र आती है, उनके गेंदबाज, बैटिंग डिपार्टमेंट काफ़ी, मतलब टेस्ट और अगर वनडे की बात करें उतना उनका प्रदर्शन अच्छा नहीं रहता, लेकिन टी ट्वेंटी में जो है एक अच्छी टीम मुझे अभी तक pakistan नज़र आती है। लेकिन india और प-, जैसे ऑस्ट्रेलिया की अपनी Rivalry की बात करें कि वो एक अलग Rivalry शुरू हुई है, मुझे लगता है Rivalry वो होती है कि जहाँ पे दोनों का हमें बराबरी का मुकाबला देखने को मिले। लेकिन ऑस्ट्रेलिया जिस तरीके से परफॉर्म कर रही है, हमें बार बार जो है आईसीसी ट्रॉफी के फाइनल से बाहर कर देती है, तो मुझे लगता है वो Rivalry थोड़ा वन साइडेड हो जाती है कहीं ना कहीं।
बिल्कुल, क्योंकि अभी फिलहाल अगर आप देखें तो मतलब ऑस्ट्रेलिया ने सबसे ज़्यादा परेशान किया है टीम india को।
बिल्कुल।
आप ओडीआई वर्ल्ड कप देख लो, आप अंडर 19 का वर्ल्ड कप देख लो, आप डब्ल्यूटीसी देख लो, आप टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप भी आ रहा है, क्योंकि india हर जगह अच्छा परफॉर्म करती है।
डब्ल्यूटीसी देख लो। बिल्कुल।
लेकिन मुझे लगता है जो कर्ज है जो 2013 के बाद मुझे लगता है वो हट नहीं पाया है, वो जो कर्ज जब हमने चैंपियंस ट्रॉफी जीता था 2013 में, उसके बाद हमने कोई भी आईसीसी टूर्नामेंट मतलब जीत ही नहीं पाए।
हम्म। बिल्कुल।
सब लोग मतलब ऐसा बोलते हैं कि धोनी ने जितवाए थे वो सारी चीज़ें, चलिए वो बात है, लेकिन उसके बाद भी तो धोनी खेल ही रहे थे, लेकिन उसके बाद भी तो हम नहीं जीत पाए।
बिल्कुल। हम्म।
खैर वो सारी चीज़ तो देखने वाली होगी, लेकिन फिलहाल india और pakistan का जो मुकाबला है वो 9 जून को खेला जाएगा और उसके लिए हर कोई बहुत ही ज़्यादा इंतजार कर रहा है उस Rivalry को देखने के लिए।
बिल्कुल। बाकी आपकी क्या राय है इस मुकाबले पे जो खेला जाएगा न्यूयॉर्क में, आपको क्या लगता है कि अमेरिका में कितना फ़र्क पड़ेगा cricket के इस मुकाबले से, इस वर्ल्ड कप से? आप कमेंट सेक्शन में हमें राय अपनी बता सकते हैं और साथ ही साथ Toofan Sports को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।